Hello everyone, a very good evening. Am I audible and visible? Good evening everyone. क्या हाल चाल बेटा जी, कैसे हो? जल्दी जल्दी से यार एक बारी प्लीज कंफर्म कर दो if I am audible and visible to you guys. Good evening, good evening, good evening. <clears throat> चलो ऑल राइट। सो कैसी है मेरी बच्चा पार्टी, जल्दी जल्दी से एक बारी बता दो, ठीक है? और फटाफट से बेटा जी क्लास को कर दो लाइक और शेयर, क्योंकि आज भी हम एक अमेजिंग सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है the necklace. और उसी के साथ साथ मैं आपको देने वाली हूं एक न्यूज, ठीक है? तो फटाफट से पहले आप लोग आ जाओ, जल्दी जल्दी क्लास को लाइक और शेयर कर दो। और मैंने एक वीडियो भिजवाई थी 7:30 PM पे, I hope आप सबने वो वीडियो देखी है। <clears throat> सो बेटा जिन्हें नहीं पता, 7:30 PM पर एक वीडियो आई है चैनल पे, प्लीज उस वीडियो को देख लेना। That video is very very important, ठीक है? क्लास 10th। चल अभी फटाफट से मेरे सारे बच्चे यार क्लास को लाइक और शेयर कर देंगे फटाफट। कल की क्लास हमारी बहुत जबरदस्त रही है, हैशटैग ताबड़तोड़ बैच के अंदर, राइट? कल हमने चैप्टर कौन सा पढ़ा था? हाँ भाई, मैडम राइड्स the bus. आज हम कौन सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं? The necklace, ठीक है? The necklace बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। कल की तरह हमें आज की क्लास में भी सुपर डुपर मजे आने वाले हैं। तो फटाफट से एक बार यार मेरे सारे बच्चे क्लास में आ जाओ, और जितने बच्चों ने अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया यार फटाफट कर दो, ठीक है? चलो तो एक बारी जल्दी जल्दी सारे बच्चे कमेंट कर देंगे हैशटैग ताबड़तोड़, जो कि हमारे फ्री बैच का नाम है, फ्री सीरीज का नाम है, हैशटैग ताबड़तोड़। जल्दी जल्दी से कमेंट कर दो, क्योंकि उस नाम में ही इतनी एनर्जी है कि ताबड़तोड़ वो हमसे चीजें करा लेता है, right? Good evening, good evening, good evening everyone. Good evening, good evening, good evening. Alright guys, तो शुरू करते हैं यार हम हमारी अमेजिंग सी क्लास को, the necklace. आज की क्लास में क्या ऐसा स्पेशल है भाई? आज हम वन शॉट करेंगे चैप्टर का, यानी कि पूरा चैप्टर बेटा जी मैं आपको आज ही समझा दूंगी, ठीक है? पूरा चैप्टर मैं आपको आज समझा दूंगी। उसके अलावा हम क्या करने वाले हैं बेटा जी, full chapter line by line हम एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं। अब ऑब्वियसली तुम्हें पता है कि सबसे आसान तरीके से हम एक्सप्लेन करेंगे, और साथ ही साथ बेटा मैं आपको देने वाली हूँ क्वेश्चन आंसर्स, जैसे कि मैं आपको हर चैप्टर के देती हूँ।
अब तो नहीं है यार नेटवर्क इशू, मुझे नहीं लगता कि कोई नेटवर्क इशू अब है, क्योंकि क्लास बिल्कुल अच्छे से चल रही है, है ना? क्लास अब चल रही है मेरे ख्याल से। तो फटाफट से सारे बच्चे यार क्लास को एक बार फटाफट से लाइक और शेयर दोबारा कर दो, ठीक है? ओके, अब मैं अनाउंस कर देती हूँ और फिर हम शुरू करते हैं। अब सही चल रही है ना क्लास, एक बार ही बता दो यार। <clears throat> ठीक है। सो बेटा मेरी बात को ना ध्यान से सुनिएगा, ठीक है बेटा? ओके, तो संडे सुबह 10:30 बजे हम लोग करने वाले हैं महामेंटी, ठीक? महामेंटी क्विज संडे सुबह 10:30 बजे, जिसमें आप बच्चों को मौका मिलेगा संडे वाले ही सेशन में पार्टिसिपेट करने का। सो संडे सुबह 10:30 बजे टाइम को लिख लो, टाइम को याद कर लो, महामेंटी होने वाली है चैनल के ऊपर, ठीक है बेटा? ऑल राइट, <coughs> ये हो गया पहला पॉइंट। नंबर दूसरा पॉइंट, कल की क्लास में, कल 9 बजे ग्रामर की क्लास में हम लोग करने वाले हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। जैसे मैंने टेंसेस का अभी आपको दोबारा से पढ़ाया था ना, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में वैसे भी पढ़ा चुकी हूँ, बट कल हम लोग उसका धुआंधार तरीके से एकदम रिवीजन करने वाले हैं, क्योंकि वो आपके बोर्ड के एग्जाम में है। तो मैं आपको ट्रिक्स भी समझाऊंगी, मैं आपको कॉन्सेप्ट भी समझाऊंगी और मैं आपको क्वेश्चंस भी कराऊंगी, ठीक है बेटा? <clears throat> हाँ, तो कल सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट ग्रामर की क्लास है, बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम के लिए। और परसों यानी कि संडे सुबह 10:30 बजे महामेंटी। अब शुरू करते हैं बिना देर करे, चलो भाई। सो भाई गाय दे मोज़पेंत ने इस चैप्टर को बेटा पूरा का पूरा लिखा हुआ है। ये एक फ्रेंच राइटर थे, ठीक है, एंड इन्हें याद किया जाता है as a master of short story form, ठीक है। एंड <coughs> इतना ही आपको याद रखना है, इनका नाम आप याद रख लो बस कि किसने लिखा है। एग्जाम में वैसे पूछा नहीं जाता है, जनरली पोएट्रीज का पूछा जाता है, बट स्टिल आपको याद होगा तो अच्छी बात है। अब ये जो बेटा कहानी है ना, कल वाली तो हमने बड़ी फन लविंग सी कहानी पढ़ी थी, ये जो कहानी है ना ये है एक सेल्फिश औरत के ऊपर, ठीक है बेटा। अब एंड तक आप लोग रुकना, तभी आपको कहानी में मजे आएंगे और आपको समझ में भी आएगा। सो इस कहानी में क्या होता है, एक बहुत ही ज्यादा सेल्फिश औरत होती है, उसका नाम होता है मेटिल्डा।
वो अपनी लाइफ से ना बहुत ज्यादा असंतुष्ट होती है, अनसेटिस्फाइड होती है, ठीक है। उसे शौक होता है कि अरे मैं तो बहुत अमीर खानदान में शादी करके जाऊं जहां पर मैं रानियों की तरह रहूं। एंड ऑन the contrary उसके साथ सब अपोजिट हो जाता है, क्योंकि उसकी शादी हो जाती है क्लर्क की फैमिली में, ठीक है। क्योंकि ऑब्वियसली मटिल्डा खुद गरीब होती है, उसके घर वालों के पास इतने पैसे नहीं होते कि वो <clears throat> दहेज दे। तो उसके बड़े बड़े ख्वाब है मैडम के कि अरे मैं तो किसी बड़े घर में जाऊंगी, ऐश करूंगी, ये वो, पर ऐसा कुछ नहीं होता। अब क्या होता है, एक दिन दोनों हस्बैंड और वाइफ को एक पार्टी में बुलाया जाता है जो कि मिनिस्टर के घर पे होती है। अब पार्टी में जाने के लिए बेटा मटिल्डा के पास ना अच्छे कपड़े नहीं होते, ना तो अच्छे कपड़े होते हैं, ना ही बेटा उसके पास अच्छी ज्वेलरी होती है। तो उसके हस्बैंड बोलते हैं कि देखो ठीक है तुम ड्रेस खरीद लो, बट ज्वेलरी हम अफोर्ड नहीं कर सकते, तो तुम अपनी दोस्त से किराए पर ले लो ज्वेलरी, ठीक है, उधार ले लो तुम अपनी ज्वेलरी। तो वो उधार ले लेती है एक नेकलेस और पार्टी में चली जाती है। फिर उसके साथ क्या होता है ना, ये एक सबक है। अब वो सबक क्या है, क्या हुआ, ये हम देखने वाले हैं बेटा हमारी कहानी में, ठीक है। चलो तो कहानी को शुरू करते हैं। The necklace हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्लास 10th का चैप्टर है, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का चैप्टर है, ठीक है बेटा। The necklace शुरू करें। एक बारी यस मैम स्पैम कर दो इन the comment section, ताकि मुझे पता चल जाए कि सब बच्चों का ध्यान मेरे पर है, सब बच्चों की अटेंशन यही है। फिर मैं शुरू करती हूँ। <coughs> साहिल मैम ये चैप्टर मैंने आपसे पढ़ा था, अभी तक याद है। How sweet, thank you बेटा। जल्दी जल्दी मेरे सारे बच्चे यस मैम एक बारी स्पैम कर देंगे। और यार वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहा करो, है ना। अब मैं देख पा रही हूँ कि 200 से ज्यादा ऊपर बच्चे हैं क्लास में, बट लाइक्स हमारे पास केवल 150 हैं। Not fair. तो लाइक कर दिया करो जैसे ही आते हो क्लास को। ऑल राइट, तो मेरे सारे बच्चों का ध्यान मेरे पर है। अब हम शुरू करते हैं हमारी फैंटास्टिक सी क्लास को, ठीक है। देखो भाई, लाइन बाय लाइन कर रहे हैं एनसीईआरटी का। She was one of those pretty young ladies born as if through an error of destiny into a family of clerk. क्या लिखा है यहाँ पर? बोला गया है कि एक बहुत ही प्रिटी, बहुत ही सुंदर लड़की थी और ऐसा लगता है कि डेस्टिनी मतलब कि भाई जो हमारी किस्मत है ना उसी से कुछ गलती हो गई हो, ठीक है, कि इतनी सुंदर लड़की को कहाँ पे पैदा कर दिया, एक क्लर्क की फैमिली में पैदा कर दिया। अब उसके खानदान के पास कोई डाउरी यानी कि कोई दहेज नहीं होता है देने के लिए, कोई सेविंग्स नहीं होती है, ना कोई होप होते हैं, ना ही कोई तरीके होते हैं जिससे वो फेमस हो जाएं, ठीक है। एंड ऐसा कोई तरीका नहीं होता कि वो एक अमीर आदमी से या एक फेमस आदमी से उसकी शादी करा दे। तो अब क्या होता है बेटा, इसीलिए अब क्योंकि वो भी क्लर्क की फैमिली से है तो उसका जो रिश्ता होता है ना वो भी एक क्लर्क के साथ ही होता है।
<clears throat> समझ में आया? एक क्लर्क के साथ ही होता है। तो अब एक क्लर्क के साथ उसकी शादी तय हो जाती है, शादी हो जाती है। वो क्लर्क कहाँ काम करता है? बोर्ड ऑफ एजुकेशन में। She was simple but she was unhappy. अब ये जो लड़की होती है ना, ये अपनी लाइफ से ना बहुत ज्यादा नाखुश होती है, बहुत ज्यादा अनहैप्पी होती है। She suffered. अब क्या होता है बेटा, अगर आप अपनी लाइफ से असंतुष्ट हो ना तो आपको बार बार ही बार बार ही दुखी होता रहेगा, ठीक है। तो कॉन्टिन्यूअसली, लगातार, इंसिस्टेंट मतलब कॉन्टिन्यूअसली, लगातार वो क्या करती है, सफर होती है, परेशान होती है। उसे लगता है कि उसका तो जन्म हुआ है भाई सारी शोहरत के लिए, सारी लग्जरी के लिए। उसका जन्म ऐसे यहाँ पर रहने के लिए नहीं हुआ, क्लर्क के साथ रहने के लिए नहीं हुआ भैया, उसका जन्म हुआ है रानी बन के रहने के लिए, ठीक है, ऐसा लग रहा है उसको, ठीक। Alright, she suffered from the poverty of her apartment. अब उसका जो अपार्टमेंट होता है, जिस घर में वो रहती है, वो घर भी इतना कुछ खास बड़ा नहीं होता, एकदम डर्टी सा कमरा होता है, डर्टी सी उसकी दीवारें होती हैं, ठीक है, ओल्ड पुरानी बच्चा कुर्सियां रखी होती हैं। ये सारी चीजें देख देख करना वो बहुत ही टॉर्चर्ड, यानी कि उसे बहुत ज्यादा अनहैप्पी फील होता है और बहुत गुस्सा आता है कि हाँ मैं पैदा हुई थी पता नहीं शान और शौकत के लिए, और कहाँ मेरी शादी इस क्लर्क से हो गई और मैं यहाँ आ गई, इस बुरे से घर में मैं रह रही हूँ, यहाँ की चेयर भी बेकार है, यहाँ की जो दीवारें हैं वो भी बेकार है, एकदम घटिया सा घर है। तो रोज वो ये सोचती है और रोज खुद को परेशान करती रहती है। Clear guys? चल आगे देखते हैं। When she seated herself for dinner opposite her husband, who uncovered the terrine with a delighted air, saying, "Oh, the good pot pie. I know nothing better than that." She would think of elegant dinners. कहने का क्या मतलब है, जब भी वो अपने पति के साथ खाना खाने बैठती है, हाँ अभी तो तुम देखना इस औरत के साथ क्या क्या होगा, तुम लोग खुद शौक हो जाओगे, तुम लोग हैरान हो जाओगे कि मैम ये क्या हो गया, ठीक। अब देखो तो भाई लिखा है जब भी ये खाना खाने बैठती है, जब भी ये डिनर करने बैठती है, तो इसका पति बेचारा एक तरफ वो बहुत अच्छा आदमी, बहुत गाय आदमी है ना, वो बेचारा सोचता है कि ठीक है जो है हम उसी में खुश हैं। तो वो क्या करता है, अनकवर मतलब ऐसे कवर हटाता है एक डोंगे से, ठीक है, एंड बहुत ही हैप्पीली बोलता है ओह वाह कितना अच्छा खाना है, इससे अच्छा तो कुछ और हो ही नहीं सकता। और उसकी पत्नी बैठ के सोच रही है सारी अच्छी अच्छी प्लेट्स के बारे में कि अगर मैं अमीर होती या मेरी किसी अमीर के साथ शादी हो गई होती तो मैं कितने लैविश तरीके से अपनी जिंदगी को जी रही होती, है ना, एकदम silver silver shining silver colour की मेरी क्रॉकरी होती और सुपर्ब खाना मुझे लोग आकर सर्व कर रहे होते, ठीक है। तो अब उसके पास ना तो गहने थे, ना उसके पास अच्छे खाने को ना चम्मचें थी अच्छी, ना फॉर्क्स थे अच्छे, कुछ भी नहीं था।
तो वो बेटा हमेशा अपनी किस्मत पे रोती रहती। अब ना उसकी एक अमीर फ्रेंड थी, ठीक है, एक स्कूलमेट थी, and she did not like to visit. अब क्योंकि वो अमीर फ्रेंड थी, जब भी वो जाती तो उसे घुटन फील होती कि यार मैं तो इतनी गरीब हूँ और मेरी फ्रेंड इतनी अमीर है। ठीक बेटा, क्लर्क आपको नहीं पता आदर्श की ऑफिसेज में क्या क्या काम करते हैं क्लर्क, ऑफिस बॉय की तरह लगा लो, ठीक है। सो उसकी एक रिच फ्रेंड थी और उसे उसके घर जाना बिल्कुल नहीं पसंद था, क्योंकि वो उसके घर से जब भी वापस आती ना तो बहुत किलसती, बहुत रोती, क्योंकि सब देख कर आती कि अच्छा गहने, अच्छा नई ड्रेस, अच्छा, और फिर अपने घर आकर रोती कि मेरे पास ये नहीं है, ठीक है। She wept for whole days, दिन दिन तक वो रोती रहती, बहुत ज्यादा निराश हो जाती, डिसअपॉइंट हो जाती। और एक शाम क्या हुआ बेटा, अब यहां से पूरी कहानी शुरू होती है, यहां से सारा ट्विस्ट शुरू होता है। अब एक शाम उसका पति घर पर आ रहा है, ठीक है भाई, इलेटेड मतलब बहुत ही खुशी से। उसके हाथ में क्या है बेटा, एक एनवेलप है कि आज तो मेरी बीवी खुशी हो जाएगी बिल्कुल, आओ भाई। अब क्या हुआ, Here he said, here is something for you. She quickly drew out a printed card on which were inscribed this word. Inscribed मतलब लिखा होना। तो वो फटाफट एनवेलप में से कार्ड निकालती है और कार्ड पे ना कुछ लिखा होता है। क्या लिखा होता है? The Minister of Public Instruction and Madam George ask the honor of Mr. and Madam Loisel's company Monday evening January 18 at the minister's residence evening. कहने का क्या मतलब है, पार्टी का इनविटेशन आया है, ठीक है। मिस्टर एंड मिसेस लॉइजल को, जो इनका सरनेम है, पार्टी का इनविटेशन आया है, यानी कि जहां पर ये काम करता है बोर्ड ऑफ एजुकेशन में, वहां के जो मिनिस्टर्स हैं उनके घर पे पार्टी है, तो वहां का पार्टी का इनविटेशन है, बहुत अमीरों की पार्टी है। अब उसके पति को लगा कि मेरी बीवी दिन भर अमीर अमीर बोलती है तो पार्टी का इनविटेशन देखकर तो खुश होगी, बट नहीं, उसकी पत्नी भाई इंस्टेड ऑफ बीइंग डिलाइटेड, यानी कि खुश होने की बजाय बच्चों, as her husband had hope, जैसे उसके हस्बैंड ने सोचा होता है कि खुश होगी, बट खुश होने की बजाय वो इनविटेशन को बहुत ही इंसल्टिंग तरीके से, स्पाइटफुली मतलब इंसल्टिंग तरीके से फेंक देती है कि हाँ ये क्या लाए हो टेबल पर, और मरमरिंग मतलब बड़बड़ाती है कुछ, what do you suppose I want with that, बोलती है हाँ मैं क्या करूँ इसका, मेरे को क्यों लाके दे रहे हो, ठीक है। तो ऐसे करके वो फेंक देती है। अभी तक समझ में आ रहा है बेटा? अभी तक समझ में आ रहा है? येस और नो, जल्दी जल्दी से बता दो मेरे को इन the comment section, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। एम आई क्लियर बेटा? सूची पढ़ भी लिया करो बेटा, जब भी तुम्हें देखती हूँ तुम बतियाती ही रहती हो, तुम्हारी तो बातें ही नहीं खत्म होती मेरी जान।
कभी तो बेटा पढ़ा करो, कभी तो पढ़ते हुए दिखा करो मेरे को। <coughs> यस, वेरी नाइस। ऐसे ही यार कमेंट चलते रहने चाहिए, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब आगे क्या हुआ देखते हैं। अब भाई उसका हस्बैंड बेचारा इतना प्यारा क्यूट सा आदमी बोलता है, but my dear I thought it would make you happy, कि यार मेरे को तो लगा यार कि तू खुश हो जाएगी, है ना, तू कभी बाहर नहीं जाती और ये एक मौका आया है, एक अच्छा मौका आया है, सब लोग चाहते हैं कि उनके पास ये मौका आए, और ये ना ऐसे नहीं है कि सबको दे दिया हो, ये कुछ सिलेक्टेड लोगों को ही मिला है पार्टी का इनविटेशन। तुम देखना कि वहां पर ना सारे तुम्हें ऑफिशियल लोग दिखेंगे, बड़े बड़े लोग दिखेंगे, मुझे लगा तुम ये पार्टी में खुश हो जाओगी। तो वो ना उसको बहुत इरिटेटेड आंखों से देखती है, यूं एकदम घूर के, एकदम ऐसे एंग्री, ठीक है, और बोलती है इम्पेशेंटली। इम्पेशेंटली मतलब क्विकली, बिना सोचे समझे क्या बोल देती है, what do you suppose I have to wear to such a thing as that, कि तुम्हें क्या लगता है मैं वहां क्या पहन के जाऊंगी, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे पास तो अच्छे कपड़े ही नहीं है। अब भाई उसने ये बात सोची नहीं होती पति ने। ही स्टैमर्ड, स्टैमर्ड मतलब वो थोड़ा सा हेजिटेट करता है, घबराता है कुछ भी बोलने में। Why the dress you wear when we go to the theatre, it seems very pretty to me. बोलता है वो वाली ड्रेस पहन लेना ना जो हम मूवी देखने जाते हैं तुम पहनती हो, वो ड्रेस में तो तुम बहुत खूबसूरत लगती हो, तो वो वाली ड्रेस पहन लेना। He was silent, और उसके बाद चुप हो गया। भैया पतियों की ना बोलती बंद हो जाती है जब बीवियों को गुस्सा आता है ना, तो वो बोल रहा भैया नहीं, खतरा है, अपना चुप ही रहते हैं, उसी में हमारी भलाई है। सो स्टूपिफाइड मतलब बहुत ज्यादा शॉक्ड हो गया वो, और बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड भी हो गया जब उसकी बीवी रोने लगी। तो पति अच्छा था, अपनी बीवी को रोते हुए नहीं देख सकता था, तो बीवी भैया उसकी रोने लग जाती है। He stammered, what is the matter, और वो क्या कर रहा है, स्टैमर्ड मतलब हेजिटेट कर करके बोल रहा है कि अरे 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 क्या हुआ, क्यों रो रही हो, बताओ तो सही। By a violent effort she had controlled her vexation and responded in a calm voice. यानी कि बहुत मुश्किल से अपने गुस्से को कंट्रोल करके मैडम आराम से बताती हैं, ठीक है। वाइपिंग हर मॉइस्ट चीक्स, यानी कि गीले हो गए हैं गाल, ऐसे पोंछते हुए आंसू बता रही हैं कुछ नहीं, मेरे पास कोई ड्रेस नहीं है और इसलिए मैं नहीं जा सकती। Give your card to some colleague whose wife is better fitted than I. तो बोल रही है कि अपना जो कार्ड है ना वो तुम किसी और को दे दो जिसकी बीवी के पास अच्छे कपड़े हो, जो वहां जाने लायक हो, मेरे पास तो नहीं है और मैं वहां पर नहीं जा सकती। He was grieved, यानी कि वो बहुत ज्यादा उदास हो जाता है और आंसर करता है कि मेटिल्डा। अब यहाँ पर हमें नाम पता चल रहा है औरत का, औरत का नाम क्या है बेटा? मेटिल्डा। सारे बच्चे कमेंट करेंगे क्या है हमारी औरत जी का नाम? मेटिल्डा। ठीक है, जल्दी जल्दी से कमेंट कर दो भाई, कौन है सेल्फिश लेडी?
Matilda, ठीक है। अब how much would a suitable costume, अब वो बोलता है अच्छा कोई बात नहीं, तू मुझे बता तो सही कि भाई कितने पैसे की आएंगी, मतलब तेरी जो अच्छी वाली ड्रेस है वो कितने पैसों की आएगी भाई, तू बता तो सही मेरी जान। Something that would serve for other occasion, something very simple. बोलता है देख कोई ऐसी ड्रेस बता जो तू बाकी टाइम पे भी पहन सके, है ना, थोड़ी सिंपल सी बता, ये नहीं तू तामझाम ले ले। फिर जैसे हमारे यहाँ होता है, हम क्या करते हैं, हमारी जो आंटियाँ होती है वो ले लेती है ड्रेसें भर भर के और फिर वो पड़ी रहती है क्योंकि किसी का शादी भी आगे होना नहीं होता, राइट। अब आगे क्या हुआ, she reflected for some seconds. और वो क्या कर रही है, सोच रही है, पैसे सोच रही है कि कितने रुपए लगेंगे, है ना, कितने मैं मांग सकती हूँ without an immediate refusal. Refusal मतलब मना। अब पत्नी भी अपनी कैलकुलेशन कर रही है कि मैं इनसे कितने पैसे मांगूं जितने ये मुझे मना ना कर दे, कहीं मैं एकदम से बहुत ज़्यादा मांग लूँ ये मुझे मना कर दे, नहीं। तो अपना सोच में पड़ जाती है और बहुत ही डर के क्या बोलती है बच्चों, and a frightened exclamation from the economical clerk. Economical मतलब जो कम पैसे खर्च करता है, ठीक। तो वो बोल रही है यार कहीं मैं इसको डरा ना दूं, कहीं ये बेचारा पागल ना हो जाए सुनते ही। सो फाइनली वो हेजिटेट करते हुए बोलती है कि मैं एग्जैक्टली तो नहीं बता सकती, बट 400 फ्रांस। ये क्या होता है, ये फ्रांस की करेंसी है, जैसे हमारे यहाँ की है ना रुपीस, वैसे ही वहां की है 400 France. Ought to cover, ought to cover मतलब should be enough, कि भैया 400 इनफ होंगे, काफी होंगे मेरी नई ड्रेस के लिए। He turned a little pale, pale मतलब ऐसे चेहरे के ना रंग उड़ जाना। वो बोलता है अच्छा। For he had saved just this sum to buy a gun, और उसने केवल इतने ही पैसे यानी कि 400 फ्रांस ही सेव कर रखे थे अपने लिए बेचारे ने गन खरीदने के लिए, कि मुझे गन खरीदनी है ताकि मैं अगले समर अपने कुछ दोस्तों के साथ हंटिंग पे जा सकूं, है ना। लार्क मतलब अ टाइप ऑफ बर्ड होते हैं कि मेरे दोस्त हंटिंग पे जाते हैं, मैं नहीं जा पाता उनके साथ, मेरे पे गन नहीं है, तो उस बेचारे ने बेटा अपने लिए पैसे जोड़ के रखे होते हैं। नेवरदलेस यानी कि हाउएवर, वो फिर भी बोल देता है वेरी वेल, मतलब सोचो कितना अच्छा है कि अपने पैसे जो उसने अपने लिए जमा करे हैं वो उसको दे रहा है सारे के सारे। बोल रहा है चल कोई नहीं तू ले ले, बट एक ना अच्छी सी ड्रेस ले आई हो ताकि तू खुश हो जाए। The day of the ball, ball यहाँ पर क्या होता है, पार्टी। तो भाई अब पार्टी वाले दिन आ रहे थे और अब ये जो मैडम लॉइजल, लॉइजल मतलब मिटिल्डा जो है वो अभी भी उदास ही दिख रही है, अभी भी सैड ही दिख रही है, है ना, अभी भी घुन्नी दिख रही है, ठीक है। अब मेरे जैसी ये औरत तो मैं तो वो भी छीन लूं उससे कि जा जा तू सैड ही तू है इस लायक, ठीक है। बट नहीं बच्चों, पति तो फिर प्यारे होते हैं ना। तो अभी भाई बहुत ही डिस्टर्ब रह रही है, बहुत परेशान है, एंशियस है, वरीड है, चिंतित है।
तो भाई उसकी जो ड्रेस है वो तो रेडी हो गई है, उसके पति ने पैसे दे दिए। अब एक शाम को उसका पति उसको आकर बोलता है कि भाई क्या हो गया, what is the matter with you, you have acted strangely for 2 or 3 days के 2-3 दिन से देख रहा हूं तू बहुत अजीब सा बिहेव कर रही है, क्या हो गया भाई तेरे को। एंड वो रिस्पॉन्ड करती है कि I am vexed, यानी कि एनॉयड, कि मैं ना बस मेरे से बात मत करो, तुम रहने दो बस। Not to have a jewellery, कि मेरे पास ना ज्वेलरी नहीं है, नहीं है मेरे पास ज्वेलरी, क्या पहनूं मैं, खाली ड्रेस पहन के चली जाऊं मैं, ज्वेलरी कहां से लाऊंगी मैं, बताओ, नहीं नहीं बताओ, बताते क्यों नहीं हो, तो ऐसे बोल रही है, ठीक है। Nothing to adorn myself with, adorn मतलब डेकोरेट, कि मैं सजाऊं कैसे खुद को, बस एक ड्रेस पहन के चली जाऊं मैं पागलों की तरह, बताओ, ठीक है भाई। I shall have such a poverty stricken look, कि मैं तो एकदम पुअर पर्सन लगूंगी ना, बिल्कुल ही बेकार लगूंगी मैं, कि किसी पागल सी को ड्रेस पहना दिया, that's it, सजूंगी नहीं तो। I would prefer not to go, मुझे जाना ही नहीं है। He replied you can wear some natural flowers, बोलता है कुछ फ्लावर्स की ज्वेलरी पहन ले तू तो किसी में भी सुंदर लगेगी, है ना। She was not convinced, तो उसे मजा नहीं आता, वो बोलती है अबे यार तुम चुप रहो। No, she replied, there is nothing more humiliating than to have a shabby air in the midst of rich women. अब यहाँ पे वो क्या बोल रही है, बोल रही है नहीं तुम क्या चाहते हो, वहां जितनी भी अमीर औरतें हैं उनके बीच में मैं गरीब बन के चली जाऊं, ठीक है। तो बोलती है इससे ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग, इससे ज्यादा बेइज्जती वाली बात तो कोई नहीं है, इससे ज्यादा इंसल्टिंग बात कोई नहीं है, है ना, कि मैं वहां पे ओल्ड फैशन लगूंगी और वो सारी अमीर अमीर औरतें मेरे पे हंसेंगी। तो फिर उसका हस्बैंड भाई बोलता है how stupid we are, कि ओहो भैया हम तो पागल हैं, हम ही हैं पागल। तो वो बोलती है भाई क्या हो गया, बोलता है देख तेरी वो फ्रेंड है ना मैडम फॉरेस्टर, अब याद है ना उसकी अमीर वाली दोस्त जिसे देखकर इसे चिड़न होने लगती है। बोलता है अबे यार तेरी वो अमीर दोस्त है मैडम फॉरेस्टर, है ना, तू उसके पास क्यों नहीं जाती, जा और उसको बोल, लैंड मतलब किराए पे दे देगी, ठीक है, कि तुझे ना अपनी कोई ज्वेलरी किराए पे दे देगी, तू पार्टी में पहन लियो और फिर आकर तू उसे लौटा दियो, ठीक है। She uttered a cry of joy, वो भी खुश हो जाती है कि अरे हाँ ये बात तो मेरे दिमाग में आई नहीं, I had not thought of that. अब अगले दिन क्या होता है, वो जाती है अपने फ्रेंड के घर और उसको अपना सारा दुख दर्द पीड़ा सब बता देती है कि बहन क्या बताऊं तुझे, मेरी तो किस्मत ही बेकार है, मेरी तो किस्मत ही फूट गई, मुझे जाना है पार्टी में, मेरे पे ड्रेस है, ज्वेलरी नहीं है, फलाना। मैडम फॉरेस्टर क्या करती हैं, अपनी अलमीरा क्लोजेट के पास आती हैं और एक बड़ा सा बॉक्स निकालती हैं, उसे खोलती हैं और बोलती हैं बहन तुझे जो चाहिए तू ले ले, ठीक है। अब पहले वो थोड़े ब्रेसलेट्स देखती है, फिर ऐसे यहाँ पर एक कॉलर होता है पर्ल का, वो देखती है, ठीक है। Then a Venetian cross of gold and jewels, मतलब अलग अलग तरीके की ना ज्वेलरी देख रही है जिसपे बहुत ही बढ़िया एडमायरेबल, मतलब बहुत ही बढ़िया उस पे वर्कमैनशिप, मतलब कि काम हो रखा है, बहुत बढ़िया क्वालिटी का है। तो अब वो एक एक करके सारी ज्वेलरी बच्चों ट्राई करने लगती है। ग्लास मतलब ऐसे शीशे के आगे खड़े होकर बट वो डिसाइड नहीं कर पाती कि मुझे लेकर जाना है या छोड़ के जाना है। फिर वो पूछती है कि यार तेरे पास कुछ और नहीं है? Why yes, look for yourself. वो बोलती है हाँ हाँ है, ये ले, खुद देख ले, तुझे जो चाहिए इसमें से तू ले जा। तो वो बोलती है कि भाई मैडम फॉरेस्टर देख, मुझे नहीं पता तुझे क्या अच्छा लगेगा, तो तू खुद ही देख ले। सडनली बच्चों से क्या मिलता है, एक ब्लैक कलर का ना सेटिन का बॉक्स होता है, ठीक है, हाँ, तो एक ब्लैक कलर का सेटिन का बॉक्स होता है, बहुत ही खूबसूरत सा। उसके अंदर सुपर मतलब एक एक्सीलेंट नेकलेस होता है डायमंड का। अब उसके ना जैसे वो उसे बाहर निकालती है उसके हाथ कांपने लगते, इतना वो खूबसूरत होता है, और वो अपने गले पे लगाती है and she was very happy. देख के भैया उसकी खुशी का, wow I am looking very pretty, मैं ही हूँ मैडम हेडलीना और कोई नहीं है मेरे आगे। अब वो हेजिटेटिंग वॉइस में पूछती है कि क्या मैं ये लेकर जाऊं प्लीज, सिर्फ ये ले जाऊं और मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो वो मैडम फॉरेस्टर बोलती है हाँ हाँ कोई बात नहीं, ले जा ले जा। अब वो क्या करती है, she fell upon the neck of her friend, embraced her with passion, यानी कि बड़ी खुश हो जाती है, गले से लगा लेती है उसको, हग कर लेती है उसको, है ना, और उसके बाद चली जाती है अपना डायमंड का नेकलेस लेके। अब भाई पार्टी वाला दिन आ जाता है, ठीक है बेटा, समझ में आ रहा है ना सबको? अब देखना यहाँ से ट्विस्ट, इसके तोते कैसे उड़ेंगे। अब भाई पार्टी वाला दिन आ जाता है। अब भाई जो हमारी मटिल्डा है, she was a great success, मतलब बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है वो, जो उसने प्लान किया होता है सब हो जाता है। वो वहां पे बहुत खूबसूरत लग रही होती है, बहुत ही एलिगेंट, एकदम रॉयल, एकदम स्टाइलिश, है ना, एकदम फ्रेंडली, स्माइल कर रही है, एंजॉय कर रही है, बहुत खूबसूरत लग रही है। अब सारे जितने भी आदमी है उसको नोटिस कर रहे हैं, इतनी खूबसूरत लग रही है, उसका नाम पूछ रहे हैं, है ना, उससे बात करना चाह रहे हैं। वो बहुत ही एंथुसियाज्म के साथ, पैशन के साथ, है ना, दिल में मेरे है दर्द डिस्को करके ऐसे मस्त डांस कर रही है, ठीक है। इंटॉक्सिकेटेड मतलब एक्सट्रीमली हैप्पी, बहुत ही ज्यादा खुश है, कुछ भी नहीं सोच रही, बस ये देख रही है कि लोग कैसे उसे एडमायर कर रहे हैं, लोग कैसे उसे अटेंशन दे रहे हैं, है ना, लोग कैसे उसकी तरफ देख रहे हैं। तो ये उसे लगता है भाई मेरी जीत हो गई, मैं बहुत खूबसूरत लग रही हूँ, मस्त मजा आ गया मेरे को। She went home towards 4 o'clock। अब सुबह के 4 बज जाते हैं तो घर जाने लगती है वो। उसका हस्बैंड जो है वो एक छोटे से रूम में आधी रात से बेचारा सोया पड़ा होता है। ये मैडम बाहर दर्द डिस्को कर रही है, वो अंदर सोया पड़ा है बेचारा। अब क्या होता है, वो जगाती है कि भाई चलो घर चलना है सुबह 4 बजे। तो उसका जो हस्बैंड है वो बाकी के 3 और आदमी उस रूम में सो रहे थे, वहीं पर सोया पड़ा था। एंड इन सबकी वाइफ बहुत बड़ा एंजॉय कर रही थी भैया। He threw around her shoulders the modest wraps. Modest मतलब बहुत ही सिंपल सी शॉल, क्योंकि बाहर ठंड है तो भाई केयरिंग है हमारा लड़का, तो जैसे ही बाहर आया उसने शॉल पहना दी मेटिल्डा को। They had carried whose poverty clashed. Clashed मतलब not matching with the elegance. कहने का क्या मतलब है, एक तरफ उसकी ड्रेस एक तरफ वो इतनी सुंदर लग रही है और जो शॉल है वो बहुत ही ज्यादा ऐसे गरीब सी है, तो वो ना क्लैश कर रहा है, मैच नहीं हो रहा वो। She wish to hurry away in order not to be notice. अब वो क्या कर रही है, देख रही है अच्छा शॉल उड़ा दी, चलो फटाफट भागो भागो ताकि मुझे कोई और ना देख ले कि पूरी रात तो इतना रॉयल बन के नाची है और अब देखो कैसे गंदी सी शॉल पहन के खड़ी है। ठीक है, तो भैया वो अपना निकलने को तैयार। अब who were wrapping themselves in rich fur, rich मतलब एक्सपेंसिव। अब बाकी की अमीर औरतें भैया एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव कोट्स पहन रही हैं, ठीक है, और ये बेचारी शॉल, अब ये वहां से भागे। तो भाई लॉइजल डिटेन्ड हर, यानी जो उसका पति है डिटेन मतलब उसे रोक रहा है कि अरे बहन मेरे लिए तो रुक रुक बहन मेरे लिए, ठीक है, भागे जा रही है भागे जा रही है, रुक तो जा। अब wait said he, I am going to call a cab, बोलता है रुक तो जा बहन, कैब मतलब बहन नहीं मतलब बीवी है उसकी, बट ये तो स्लैंग है कि रुक जा भाई कैब मंगवा रहा हूँ। But she would not listen, but वो सुन ही नहीं रही। And descended the steps rapidly, यानी कि जो स्टेप्स मतलब सीढ़ियां धड़ धड़ करके फटाफट से नीचे उतर रही है। When they were in the street, जब वो बाहर सड़क पे आ जाते हैं उन्हें कोई कैरेज नहीं मिलता, कोई घोड़ा गाड़ी नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता उनको। एंड वो क्या करते हैं, ढूंढने लगते हैं। हेलिंग मतलब जोर जोर से जैसे हम चिल्लाते हैं ना ऑटो ऑटो, वैसे ही वो वहां पे कोचमैन के लिए चिल्ला रहे हैं, जिसने इन्होंने दूर से देखा है कि भैया रुक जाओ। They walked along toward the river, अब वो रिवर के साइड में वॉक करते हुए जा रहे हैं, होपलेस एंड शिवरिंग, कुछ उन्हें मिल नहीं रहा है ना, सर्दी में कुछ भी उन्हें नहीं मिल रहा है जो उसे घर तक छोड़ दे, कांप रहे हैं भैया, ठंडी इतनी है। फाइनली उन्हें एक बहुत ही पुराना सा कैरेज मिल जाता है जो उन्होंने पेरिस में देखा होता है, मतलब जैसे पेरिस में दिखते हैं। And it took them as far as their door, तो वो उन्हें उन्हें घर के आगे उतार देता है। और वो बहुत ही ज़्यादा थके होते हैं, अपने अपार्टमेंट में जाते हैं। अब it was all over for her, तो अब उसके लिए दोबारा से ये अपनी पॉवर्टी वाली जिंदगी शुरू हो जाती है, क्योंकि जितना भी अटेंशन मिलना था भैया वो तो मिल लिया। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं गाइज यहाँ तक? एक बार ही फटाफट से यस मैम स्पैम कर दो इन the comment section. मजा आ रहा है कि नहीं, या फिर चले आगे? हाँ जी, जल्दी जल्दी बता दो बेटा प्लीज एक बार फटाफट से। और मैं बार बार बोल रही हूँ कि 7:30 बजे एक वीडियो डाला था चैनल पे, जिसने भी नहीं देखा है प्लीज देख लेना, that video is very important. ठीक है बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और कल की क्लास किसी भी कीमत पे मिस मत करना, क्योंकि कल हम ग्रामर करने वाले हैं। चलो चमक गया, ठीक है। अब आगे क्या हुआ, And on his part he remembered that he would have to be at the office by, अब वो क्या सोच रहा है, 4 बज गए हैं, 10 बजे तक फिर ऑफिस पहुंचना है, ठीक है। She remove the wraps from her shoulder before the glass for a final view of herself. अब वो क्या कर रही है, शीशे के आगे खड़े हो गई, आकर बोल रही है एक बार जरा मैं खुद को फिर से निहार तो लूं लास्ट बार। तो ऐसे करके वो अपनी शॉल निकाल रही है अपनी ड्रेस देखने के लिए। सडनली चिल्लाई पड़ती है, एकदम से चिल्ला देती है, her necklace was not around her neck. यहां से सारी दुख पीड़ा शुरू होगी। वो देखती है कि वाह कहाँ है मेरा नेकलेस, वाह तो ठीक है। तो भैया चिल्ला पड़ती है कि मेरा नेकलेस तो यहाँ पर है ही नहीं। अब भाई उसका पति ऑलरेडी हाफ अनड्रेस्ड, यानी कि भाई अपना कपड़े वपड़े चेंज करने की प्रोसेस में होता है। बेचारा पूछता है भाई क्या हो गया, क्या हो गया, what is the matter? तो वो बोलती है नेकलेस नहीं है, नेकलेस नेकलेस चला गया, I am no longer have Forestier's necklace. और वो भी शौक एकदम हैरान, कहते हैं क्या ये कैसे पॉसिबल है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। और वो फटाफट से ड्रेस में देखते हैं कहीं इतनी बड़ी ड्रेस है उसके अंदर तो नहीं कहीं फंस गया, है ना। एक टाइप ऑफ कोट होता है, कोट के अंदर चेक करते हैं, पॉकेट में चेक करते हैं, कहीं भी नेकलेस नहीं मिलता। तो उसका पति पूछता है कि जब हम वहां से निकले तुम श्योर हो ना कि तुम्हारे पास नेकलेस था, तुम पक्का से श्योर हो ना बहन? तो वो बोलती है हाँ हाँ, मतलब I felt it, जब हम बाहर आए तब तो मुझे लग रहा है कि मेरे पास था। तो अगर तुमने रास्ते में खोया है, हमें गिरने की आवाज तो आनी चाहिए थी, तो वो ना जरूर कैरेज में छूट गया होगा। तो वो बोलती है हाँ हाँ हो सकता है। क्या तुमने नंबर लिया था? नहीं। क्या तुमने किया था? नहीं। एक दूसरे से बोल रहे हैं भाई हमारे पास नंबर ही नहीं है। They looked at each other utterly cast down, यानी कि वरिड, दोनों एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं अब क्या करेंगे, अब तो स्यापा हो गया जान को, डायमंड का नेकलेस चोरी हो गया है ना, हम पे कहाँ इतने पैसे हैं कि हम अफोर्ड कर पाए, वरना अपना नहीं ले लेते। फाइनली वो बेचारा जो अभी अपने आधे कपड़े चेंज ही कर रहा था, दोबारा से कपड़े पहनता है और बोलता है I am going, मैं जा रहा हूँ, वापस देखकर आता हूँ चल के पूरा रास्ते में कि कहाँ पर कहीं गिरा है कि नहीं। एंड वो चला गया। वो अपने इवनिंग गाउन में ही रही, उसमें इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो बेड पे जा पाए। She was worried. अब भैया 7 बज गए, उसका हस्बैंड बेचारा वापस आता है, बोलता है बहन कुछ नहीं मिला। अब वो पुलिस स्टेशन जाता है, कैब ऑफिस जाता है, न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट छपवा देता है, रिवॉर्ड दूंगा भैया, जो नेकलेस दे देगा उसे मैं रिवॉर्ड दूंगा। अब वो पूरे दिन वेट करती है, बहुत ही ज्यादा शॉक्ड, बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज्ड स्थिति उसकी होती है, है ना। अब उसका पति इवनिंग में आता है, उसका जो फेस है वो पूरा हवाइयां उड़ रखी हैं और वो बोलता है कि मुझे कुछ भी नहीं मिला।
ठीक है, मुझे कुछ भी नहीं मिला। वो बोलता है कि देखो तुम अपनी फ्रेंड को लिख दो कि तुमसे ना नेकलेस का जो हुक है वो टूट गया है और तुम उसको रिपेयर करा के दे दोगी, ताकि हमें ना थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा नेकलेस को रिपेयर, मतलब नेकलेस को ढूंढने का। तो वो जैसे जैसे बोलता है वो वैसे वैसे लिख के भेज देती है। अब भैया एक हफ्ता हो जाता है एंड उनके सारे होप खत्म हो जाते हैं, उन्हें लगता है अब तो नहीं मिलता, अगर अब तक नहीं मिला ना भाई तो अब तो हमें बिल्कुल ही नहीं मिलेगा। And Loisel, older by 5 years, declared we must replace this jewel. अब वो उससे 5 साल बड़ा होता है, बोलता है कि एक काम करते हैं इसको रिप्लेस कर देते हैं, यानी कि अब उसको हमें दूसरा लाकर देना ही पड़ेगा। अब ये लोग क्या जाते हैं, एक बहुत ही बहुत ही अमीरों की शॉप पे जाते हैं एंड उन्हें वहां पर सेम एग्जैक्टली वही सेम नेकलेस वहां पर दिख जाता है जैसे उनसे खोया होता है। अब it was valued at 40,000 francs. सोचो 40,000, वहां उसे 400 फ्रांस देने में आफत आ रही थी, 40,000। They could get it for 36,000, उन्हें वो 36,000 में मिल रहा था। तो लॉइसल ने क्या करा, जितना भी ओन किए थे 18,000 फ्रांस अपने पापा से, यानी कि जब उसके पापा मरे तो उसको उसके नाम पे 18,000 फ्रांस कर गए, उसकी सेविंग थी, तो अब 18,000 तो उसके वो हो गए एंड बाकी उसने किराए पर, मतलब कि किसी से उधार लिए। सोचो 18,000 18,000 सारी सेविंग्स भी दे दी, किराए पर भी लेने पड़ गए पैसे, एंड उसने बहुत ही ज्यादा डिस्ट्रक्टिव प्रोमिसेस कर दिए लोगों से कि मैं आपके पैसे लौटा दूंगा, है ना, इस ब्याज पे लौटा दूंगा, डबल ब्याज पे लौटा दूंगा, एंड पैसे ले लिए उन लोगों से जो बहुत हाई ब्याज लगा लेते हैं, एंड पूरे जो भी मनी लेंडर्स होते हैं जो पैसे देते हैं फिर आपसे ब्याज लेते हैं, सबसे पैसे ले लिए। उसके बाद उसने नया नेकलेस लिया। अब शॉपकीपर को सारे पैसे उसने 36,000 रुपीज जमा करा दिए। तो मैडम लॉइजल मैडम फॉरेस्टर के पास लेकर गई। The latter said to her in a frigid tone, you should have returned them to me sooner, for I might have needed them. अब यहाँ पर जो मैडम फॉरेस्टर है उन्हें भी थोड़ा सा गुस्सा आ गया, वो थोड़े से अनइमोशनल टोन में बोल रही कि यार पहले दे देती ना, मुझे इसकी जरूरत थी। ठीक, अब आगे क्या हुआ, Madam Forestier did not open the jewel box as Loisel feared she would. तो अब उसे डर लग रहा था मेटिल्डा को कि कहीं फॉरेस्टर ने खोल के देख लिया और कहीं इसने पहचान लिया कि ये वो नहीं है तो वॉट लग जाएगी, बट उन्होंने खोल के नहीं देखा। What would she think if she should perceive, perceive मतलब पहचान लेना। तो मेटिल्डा के दिमाग में था अगर इन्हें पता चल गया कि ये वो सेम नेकलेस नहीं है, जबकि दिखने में सेम है, बट क्या पता इन्हें पता चल गया तो मेरी क्या ही इज्जत रहेगी, है ना, मैं क्या बोलूंगी, क्या वो ये मुझे चोर समझेंगी। तो ये सब उसके दिमाग में चल रहा था। अब क्या होता है, जो हमारी मेटिल्डा होती है, अब उसको पता चला कि लाइफ ऑफ नेसेसिटी क्या होती है। नेसेसिटी मतलब मजबूरी में रहना किसको बोलते हैं।
अभी तक तो मैडम पे फिर भी कुछ ना कुछ था, अभी तक तो हमारी मैडम फिर भी सही चल रही थी, बट अब बेटा उसे पता चलेगा कि लाइफ ऑफ नेसेसिटी क्या है। अब देखो क्या हुआ। She did her part however completely heroically. Heroically क्या होता है? बहुत ही ब्रेव बनकर। कि अब हम देखेंगे मेटिल्डा का दूसरा रूप क्या हुआ बेटा। अब देखो ये जो डेट था, यानी कि ये जो कर्जा इन्होंने लिया था ये तो चुकाना ही था, है ना। 36 मतलब 18,000 रुपए इन्होंने कर्जे पे लिए थे, ये तो चुराना ही है। तो इन्हें मेड हटानी पड़ी। अब जो घर की मेड थी, जो मेटिल्डा हीरोइन बनती थी ना कि मैं बर्तन नहीं धोऊंगी, मैं नीचे नहीं जाऊंगी सब्जी लेने, लोग क्या सोचेंगे फलाना, मेड हटा दी अब, ठीक है। एंड इन्होंने लॉजिंग मतलब अपना जो घर था वो भी चेंज करना पड़ा। एटिक मतलब एक अपर फ्लोर पे, उससे भी ज्यादा गंदे घर में ये लोग रहने लग गए। अब उसे समझ में आया कि किचन का जो अनप्लेजेंट काम होता है वो कैसे किया जाता है। अब वो बर्तन भी धोती है, अब वो गंदे कपड़े भी धोती है, ठीक है, जो किचन में कपड़े यूज होते हैं वो भी धोती है, एंड उसके बाद सुखाने भी जाती है, जो गार्बेज है, जो कूड़ा है घर का, वो भी नीचे लेकर जाती है, ऊपर पानी भी उठाकर लाती है, और हर सीढ़ी पे रुक जाती है क्योंकि टॉप फ्लोर पे घर है तो हर सीढ़ी पे जरा सांस ले लो, चलो ठीक है। तो अब उसको समझ में आ रहा है कि जब जब ये सब काम करना पड़ रहा है ना, इसे बोलते हैं गरीबी, ठीक। अब and clothed like a woman of the people she went to the grocers and butchers and fruiters, यानी कि अब जैसे आम औरतें कपड़े पहनती है ना, वैसे पहन के फ्रूट वाले के पास भी जाती है, सब्जी वाले के पास भी जाती है, ठीक है, बार्गेनिंग भी करती है लोगों से। पहले उसे लगता था ना ये मेरा स्टैंडर्ड नहीं है, ये मैं कैसे करूंगी, अब सब कर रही है। समझ में आया, अब सब कर रही है, ठीक है। The last सौ, यानी कि एक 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 पैसे की कीमत, एक एक बोलते ना कि एक पेनी की कीमत उसको अब पता चल रही है। अब आगे क्या हुआ, उसका हस्बैंड भी बेचारा बच्चों इवनिंग में भी काम कर रहा है, है ना, एक्स्ट्रा शिफ्ट भी मार रहा है, जो मर्चेंट की बुक्स है वो भी लगा रहा है, नाइट शिफ्ट भी मार रहा है, मतलब हर एक चीज कर रहा है एक एक पाई जोड़ने के लिए। और ऐसे ही बच्चों 10 साल बीत गए, 10 इयर्स, ठीक है, 10 इयर्स बीत गए एक एक चीज, एक एक चीज, एक एक चीज, ऐसी गरीबी की जिंदगी जीने में। अब 10 साल में उन्होंने 18,000 जोड़े और अपना कर्जा जो है वो भैया हटाया। अब जो मेटिल्डा है वो अब ओल्ड भी लग रही है, पर अब ओल्ड के साथ साथ अब आपने हमारी मम्मियों के हाथ देखे हैं, मम्मियों के हाथ देखे हैं कि नहीं बेटा? एकदम सख्त, राइट, एकदम सख्त। बेटा कार्टून किंग, क्यों कार्टून जैसी बात कर रहे हो? हाँ बताओ, और बात कर रहे हो तो कर रहे हो बेटा, स्पैम क्यों कर रहे हो बताओ?
जब जरूरत होगी ना बेटा स्टोरीज को समरी में पढ़ाने की, तब वो भी पढ़ाऊंगी। लाइन बाय लाइन पढ़ाना भी जरूरी है। कुछ बच्चे यहाँ पर ऐसे हैं जो लाइन बाय लाइन पढ़ने ही आते हैं, ठीक है बेटा। तो जब वो टाइम आएगा ना कि समरी देना है, तो हाफ ईयरली में जैसे समरी दिया था वैसे वो भी दूंगी, बट अभी लाइन बाय लाइन पढ़ने की जरूरत है, टाइम भी है तो पढ़ेंगे। ओके, सो यहाँ पर अब जब हम काम करते हैं तो हमारे हाथ ना एकदम सख्त हो जाते हैं, होते हैं कि नहीं होते? काम कर भैया, रोज झाड़ू पोछा है ना, बर्तन कपड़े फलाना फुलूना, कौन से हाथ तुम्हारे नर्म रहेंगे? कौन से पैसे हैं तुम पे मॉइस्चराइजर खरीद के लगाने के, बताओ? नहीं है ना। तो उसके हाथ भी अब एकदम सख्त हो गए, एकदम सख्त औरत हो गई है वो। अब बाल भी ऐसे पागलों की तरह ऊपर बांध रखे हैं, ठीक है, जो हैंड्स है वो पूरे रेड हो गए हैं। अब उसकी आवाज भी एकदम भारी हो गई है जैसे आंटियों की होती है, ठीक है। और अब अपना पोछा वोछा भी खुद लगाती है। कभी कभार उसका जो हस्बैंड है वो ऑफिस में होता है, she would seat herself before the window and think of that evening party of the former time. कभी कभार जब वो अकेली होती है घर पे तो बैठ जाती है, ऐसे सोचती है कि वो भी क्या दिन थे, ठीक है। उस पार्टी के बारे में सोचने लगती है जब वो कितनी खूबसूरत लग रही थी और हर कोई उस पर फिदा हो रहा था, फ्लैटर्ड हो रहा था, हर कोई उसे अप्रिशिएट कर रहा था। और फिर वो सोचती है देखो आज भी, देखो आज भी एक टाइम है जब मैं ऐसी हूँ। How would it have been if she had not lost the necklace? अब वो सोचती है कि अगर कभी नेकलेस खोया ही नहीं होता तो मेरी जिंदगी यार इससे बेटर होती, राइट। एंड अभी देखो जिंदगी कितनी खाली है, कैसे जिंदगी में चेंज आ गया है, कैसे एक छोटी सी चीज ने सारी चीजों को डिस्ट्रॉय कर दिया है। अब एक संडे क्या होता है बेटा, one Sunday she was taking a walk in the Champs Elysees to rid herself of the cares of the week. She suddenly perceived, perceived मतलब पहचान लेना। तो क्या होता है, एक पार्क में घूमने जाती है, एक शाम की बात है। अब यहाँ पर देखना बेटा, पूरा ट्विस्ट ना आपको यही समझ आएगा, ठीक है। अब एक संडे को वो वॉक कर रही होती है, ठीक है, ताकि जो भी हफ्ते में जो भी प्रेशर है ना उसको थोड़ा खत्म कर दे, तो थोड़ा वॉक कर रही है। अब वॉक करते करते वो एक औरत को पहचान लेती है। उस औरत के हाथ में एक बच्चा होता है और वो औरत कौन होती है बेटा, मैडम फॉरेस्टर। वो अभी भी यंग दिख रही होती है, अभी भी खूबसूरत दिख रही होती है, अभी भी अट्रैक्टिव दिख रही होती है। भाई मटिल्डा को बहुत गुस्सा आ जाता है, ये तो वही है, है ना, जिससे मैंने नेकलेस लिया था। उसे गुस्सा आ जाता है, जबकि कोई बात नहीं होती गुस्से वाली, बट उसे गुस्सा आ जाता है कि ये ऐसी दिख रही है और मैं ऐसी दिख रही हूँ। तो वो बोलती है क्या मुझे उससे बात करनी चाहिए? फिर खुद ही बोलती है हाँ हाँ करनी चाहिए, अब तो मैंने पैसे पे भी कर दिए तो मैं इसको सब बता दूंगी। तो वो उसके पास जाती है, बोलती है गुड मॉर्निंग जीन। अब जीन क्या होता है, फॉरेस्टर का पहला नाम होता है, तो वो उसे फर्स्ट नेम से बुलाती है। तो वो मैडम फॉरेस्टर से पहचान ही नहीं पाती इसकी हालत देखकर, बोलती है तू कौन?
And was astonished to be so familiarly addressed by this common personage. Common personage मतलब unknown person. और शॉक्ड हो जाती है कि ये मुझे मेरे पहले नाम से कौन बुला रहा है, यानी कि ये तो मुझे अच्छे से जानती है। बोलती बहन कौन है तू? She stammered, थोड़ा सा हेजिटेट करती है, हकलाती है, but madam I don't know you, ठीक है, you must be mistaken कि आपसे ना जरूर कुछ गलती हो गई होगी, मैं आपको नहीं जानती हूँ। नो, मुझसे कोई गलती नहीं हुई है, I am Matilda, hello Matilda हूं मैं। Her friend uttered a cry of astonishment. वो बोलती है oh my God Matilda, my poor friend, ठीक है। तो वो बोलती है कि how you have changed, कि बहन ये क्या हालत बना ली है तूने अपनी, ये देखो बेटा इसकी हालत तुम खुद देख लो कैसी हो रखी है, है ना। अब एक तरफ इसे देखो पूरे गहने शहने, और एक तरफ इसे देखो बेचारी को, बाल देखो, इसकी शक्ल देखो, डार्क सर्कल्स देखो, है ना, बिल्कुल हमारी तरह हालत हो रखी है इसकी। अब आगे क्या हुआ? Yes I have had some hard days since I saw you. बोलती है जब से मैंने तुझे आखिरी बार देखा है ना, तब से मेरे जो दिन है ना बेकार ही चल रहे हैं, एंड कुछ दिन तो मेरे बहुत ही बुरे चले हैं, और उसकी सबकी वजह ना तू है, तू, because of me. वो बोलती है मेरी वजह से? मेरी वजह से कैसे बहन, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है? अब वो बोलती है मैं बताती हूँ, रुक, तुझे वो डायमंड नेकलेस याद है जो तूने मेरे को उधार दिया था, याद होगा तेरे को, है ना, वो डायमंड नेकलेस जो मैंने लिया था तुझसे मिनिस्टर की पार्टी में पहन के जाने के लिए। तो वो बोलती है हाँ मुझे तो अच्छे से याद है, वेरी वेल। तो वो बोलती है वेल खो गया था मुझसे वो, I lost it. How is that since you return it to me. अब वो बोलती है ये कैसे पॉसिबल है, तूने तो मुझे वो वापस कर दिया था, तो ऐसे क्यों बोल रही है कि खो गया था। I return another to you exactly. बोलती है जो मैंने तुझे लौटाया ना वो असली नहीं था, मतलब असली इन the sense कि वो नहीं था जो तूने मुझे दिया था, एग्जैक्टली उसी की तरह सेम हमने खरीदा एंड हमें 10 साल लग गए उसका कर्जा चुकाते चुकाते। You can understand that it was not easy for us. तू तो समझ सकती है कि कितना महंगा आता है डायमंड नेकलेस, और हमारे पास कुछ नहीं, अपने खाने का ठिकाना नहीं, हम तेरे को यहाँ डायमंड नेकलेस दे रहे हैं। But it is finished. But बोलती है अब वो कर्जा खत्म हो चुका है एंड अब मैं सेटिस्फाइड हूँ। फॉरेस्टर स्टॉप्ड शॉर्ट, यानी कि वो एकदम से शॉक्ड हो जाती है, रुक जाती है, वो मतलब बात कहते कहते रुक जाती है कि क्या, ऐसे हो जाती है। She said you say that you bought a diamond necklace to replace mine. बोलती है क्या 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 बोला तूने, तू डायमंड नेकलेस लेकर आई थी मेरे को देने के लिए, मतलब तूने डायमंड नेकलेस लिया मेरे लिए, तूने मुझे डायमंड नेकलेस दिया, ऐसे बोल रही है वो। ठीक है, अब आगे क्या हुआ?
Yes, you did not perceive it then. Perceive मतलब रिकॉग्नाइज। तो मेटिल्डा बोलती है हाँ हाँ, तुमने तब पहचाना नहीं क्या अपने नेकलेस को? They were just alike. And she smiled with a proud and simple joy. Madam Forestier was touched. Touched मतलब ग्रेटफुल फील हुआ उन्हें कि सोचो मेरा नेकलेस खोने के बाद इसने डायमंड का सेम नेकलेस मुझे दिया। And took both her hands, यानी कि ऐसे उसके हाथ पकड़ लेती है, उसे दया आ जाती है कि अरे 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 बेटा। और क्या बोलती है, oh my poor Matilda, mine were false. अब इस बात पर सोचो कितना गुस्सा है बंदे को, है ना। क्या बोल रही है कि अरे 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 मेरे वाले ना नकली थे। They were not worth over 500 francs, कि 500 से ज्यादा के नहीं थे वो, जिसमें तू 36,000 रुपए लुटा आई है। 500 से ज्यादा के नहीं थे, नकली डायमंड था वो बहन। And she responded, I am vexed not to have a jewel. अच्छा ये तो I guess हो गया है हमारा, ये I guess slide repeat हुई है, एक सेकंड देना मेरे को, मैं थोड़ा जरा नीचे चली आऊं। ये तो हमारे क्वेश्चन आंसर्स हैं, हाँ ठीक है। सो यहाँ पर बेटा हमारा जो चैप्टर है वो समाप्त हो जाता है। क्लियर? सो एंड में हमें पता चलता है कि वो जो नेकलेस था वो नकली था। अगर वो उसे पहले ही बता देती तो हो सकता है कि उसकी ये सारी सफरिंग बच जाती। बट एक लेडी जो सेल्फिश थी, जो अपने पति के बारे में नहीं केवल अपने लिए सोचती थी, अपनी खुशी के लिए सोचती थी, उसे भगवान ने एक सबक सिखाया और उसके साथ साथ क्या करना पड़ा, उसके पति को भी सफर करना पड़ा। ठीक है बेटा, तो चैप्टर समाप्त। समझ में आ गया सभी को? अब इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं यहाँ पर, ये मैं तुम्हें दे दूंगी टेलीग्राम पे, इसमें एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स भी हैं और तुम्हारे प्रीवियस ईयर यानी कि जो पहले आ रखे हैं ना वो भी क्वेश्चन आंसर्स हैं। ठीक है, तो जिन बच्चों ने टेलीग्राम अभी भी ज्वाइन नहीं करा है, डिस्क्रिप्शन में बेटा पहले नंबर पर लिंक है, प्लीज आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको पीडीएफ्स क्वेश्चन आंसर्स टाइम पे मिलते रहें। ठीक है, तो टेलीग्राम का लिंक है भैया, ज्वाइन कर लो प्लीज टेलीग्राम। अब फटाफट से मुझे सारे बच्चे कमेंट में बता दोगे भाई स्टोरी कैसी लगी, मजा आया कि नहीं? हाँ भाई, सारों को मजा आया कि नहीं? बेटा मेंटी की टाइमिंग 10:30 ही रहेगी क्योंकि वो लंबा चलेगा, बाकी कल देख लेंगे एक बार, ठीक है।
तो कल की क्लास में हम ग्रामर करेंगे, आना कतई मत भूलना। और परसों है बेटा हमारी महामेंटी। मैं दोबारा बोल रही हूँ कि भाई चैनल पर एक वीडियो आया था 7:30 बजे, प्लीज़ सारे बच्चे उसे ढंग से देख लेना, because that video is very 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 important. मैं एक और बार लिंक भेज दूंगी टेलीग्राम पे, तो प्लीज़ उस वीडियो को अगर किसी ने नहीं देखा है तो प्लीज़ थोड़ा सा टाइम निकालना, आप उसकी स्पीड बढ़ा लेना। तो वो 15 मिनट की वीडियो है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, ठीक है। तो 22 मिनट की स्पीड बढ़ा लोगे 15 मिनट में ख़त्म हो जाएगी, तो वो वीडियो को ज़रूर देख लेना। ऑल राइट, और क्वेश्चन आंसर्स में previous year question answers, NCERT दोनों ही आपको मैं दे दूंगी। चलो, thank you, thank you everyone. So that's it guys. Comment करके ज़रूर से बता देना कि आज की स्टोरी आपको कैसी लगी और आपने आज की स्टोरी से क्या सीखा। मैं देखना चाहती हूँ आपकी क्रिटिकल थिंकिंग, है ना। पेपर में भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे ना, तो देखते हैं आज कि क्या सीखा आपने आज की स्टोरी से, आपको क्या शिक्षा मिलती है। सो मैं आपके मस्त मस्त कमेंट पढ़ूंगी, जिसका सबसे मस्त होगा उसे पिन भी कर दूंगी। आजकल मैं आपके कमेंट्स को पिन कर देती हूँ ताकि आपका कमेंट सबसे ऊपर रहे, ठीक। तो जिसका भी मुझे सबसे बढ़िया लगेगा मैं उसका कमेंट पिन कर दूंगी। और मैं आप सभी से मिलूंगी बेटा कल 9 बजे। तब तक के लिए आप लोग ख्याल रखो अपना। Thank you so much everyone, bye bye, take care.